हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे एंड आपकी एजुकेशन जो है वो अच्छे प्लेटफॉर्म पे चल रही होगी। तो श्योर है, तो आप सभी का welcome है आपके प्यारे से एजुकेशन के प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है JR College. तो आप सभी का मोस्ट मोस्ट welcome है। प्लीज लेक्चर ऑन हो गया, प्लीज प्रेजेंट हो जाओ, प्लीज बुक्स और पेन लेके मेरे साथ में बैठ जाओ, because जो हम लोग कर रहे हो Bills of Exchange, जो टफेस्ट सब में, जो इस पूरे चैप्टर का, जो इस पूरे सब्जेक्ट का टफेस्ट सम है वो है Bills of Exchange, जिसमें आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर करना है तो प्लीज बुक्स और पेन निकालें, क्योंकि मैं जितने टिप्स दूंगा वो कहीं ना कहीं आपको बहुत फायदेमंद होगा और कहीं ना कहीं आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी, ठीक है। क्योंकि देखो ये चीज ऐसी है ना बच्चों कि आप रट्टा नहीं मार सकते, आपको रट्टा नहीं मारना, आपको कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है और उसके लिए आपको टिप्स की जरूरत पड़ेगी। तो वो टिप्स मैं हर वीडियो में देता हूं, हर एक वीडियो में कोई ना कोई कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं टिप्स देता हूं। तो प्लीज वीडियो को विदाउट स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि वो टिप्स जो मैं आपको दूंगा वो क्या होना चाहिए, स्किप नहीं होना चाहिए, because tips is a very important to write and solution BK subject. Okay, तो जितना आपको टिप्स आएगा उतना आप सॉल्यूशन करने में, आपको प्रैक्टिस करने में बहुत मजा आएगा और आपको चीजें समझने में और अच्छा लगेगा और आपको बोलते ना सम्स करने में बहुत इंटरेस्टिंग फील होगा। तो ठीक है, विदाउट टाइम वेस्ट के लेक्चर पे आते हैं। जैसे कि बात करें आज lecture, lecture number 5 standard twelfth standard bills of exchange. जैसे कि हमने इसके प्रीवियस वीडियो में जहां पे हम लोग ने 4 लेक्चर बनाया था, फर्स्ट में थ्योरी कवर किया था, देन 3 में हमने क्या किया था, 3 सम्स किए थे कुछ अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट। तो आज जो सम है थोड़ा सा डिफरेंट है बट बहुत ईजी है, खाली समझने के ऊपर है कि आपका ब्रेन कितना यूटिलाइज करती है वो चीजों को, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। जैसे कि बोला गया है कि Nisha sold goods to Asha worth rupees 34,000, ठीक है। यहाँ पे निशा के नीचे क्या बोला गया है कि जनरल ऑफ निशा, मतलब कि खाली आपको क्या करना है, जनरल बनाना है, सिर्फ निशा का बनाना है और बाकी किसी का जनरल बनाना है कि आपको नहीं बनाना है। तो आपको जनरल यहाँ पे कितना, खाली एक ही बनाना है, अंडरस्टैंड। चलिए, तो सबसे पहले क्वेश्चन आपको बोला गया है Nisha sold goods to Asha worth 34,000। तो यहां तक आपका क्या हो गया, एक पैराग्राफ खत्म हो गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, निशा ने गुड्स को बेचा है, किसको बेचा है, आशा को बेचा है। जैसे कि मैं आपको एक बात बता दूं, is the Nisha is the seller, ये सेलर है, सामान बेचा किसको, आशा को, is the goods, okay goods है हमारे पास, ठीक है। आशा को बेचा, आशा क्या है, बायर है। अब मैंने बता दिया कि आपको निशा ने गुड्स कितना आशा को बेचा है, तो निशा यहाँ पे क्या है, निशा यहाँ पे ड्रॉवर है। निशा क्या करेगी, बिल बनाएगी, अब निशा ने बिल बना दिया, ये हमारा बिल है, ठीक है। अब ये बिल किसको जाएगा? आशा को जाएगा। चलो भाई आशा को बिल मिला। अब आशा क्या करेगी? बिल पे साइन करेगी। आशा बिल को क्या करेगी? एक्सेप्ट करेगी। तो आशा हमारे लिए क्या हो गई? ड्रॉअर हो गई, ड्रॉई हो गई, ठीक है। ड्रॉई, ड्रॉई क्या करता है? बिल को एक्सेप्ट करता है और बिल पे साइन करके बिल वापस किसको दे देगा? आपके ड्रॉअर को, आपके निशा को दे देगा कि चलो भाई ये क्या हो गया? प्रूफ। मतलब कि आफ्टर थ्री मंथ के बाद पैसा लेना है निशा को आशा से, तो ये क्या करेगी? बिल दिखा देगी। बिल क्या हो गया उसके लिए प्रूफ हो गया। समझ में आ रहा है? यहाँ पे, यहाँ पे ड्रॉवर कौन है? निशा। मतलब कि आपको ड्रॉवर का जनरल बनाना है, क्योंकि आपको बोला गया है कि आपको निशा का जनरल बनाना है, मतलब कि ड्रॉवर का जो सामान बेच रहा है उसका आपको जनरल प्रिपेयर करना है। अंडरस्टैंड बच्चों? तो जैसे कि आपको पता है कि मैंने in the books of Nisha journal prepare कर दिया है, date, particulars, ledger folder, debit और क्रेडिट अमाउंट। अंडरस्टैंड यहाँ पे तक, ठीक है। तो सबसे पहले क्या बोला है बच्चों, देखिए, Nisha sold goods to Asha worth rupees thirty four thousand. Nisha ने गुड्स बेचा है, किसको बेचा है? आशा को बेचा है। तो निशा के अकाउंट में क्या रिकॉर्ड आएगा? निशा के पास से क्या गया? निशा के पास से गुड्स गया, तो क्रेडिट में आएगा टू गुड्स सोल्ड। अब किसके पास गया? किसके पास गुड्स गया? आशा के पास गया, तो आशा अकाउंट क्या हो जाएगी? डेबिट। मैंने आपको बोला all incomes and gains is a credit side, all expenses on debit side, ठीक है। अब इनकम्स एंड गेन्स क्या होगा? Debit side. All expenses and losses क्या होगा? Credit side. अभी आपके पास से गुड्स गया, मतलब क्या हुआ? आपके पास से क्या गया? क्रेडिट में क्या आएगा? आपके पास से गुड्स गया, तो क्रेडिट में क्या आया? तो गुड्स सोल्ड। बट अब किसके लिए आप गुड्स जा रहा है? आशा के पास जा रहा है, तो आशा अकाउंट डेबिट, मतलब कि आशा से मुझे पैसा मिलने वाला है। सपोज समझ गया? तो क्या एंट्री आएगी? आपने डेट क्या दिया? डेट देखिए, डेट यहाँ पे नहीं है तो नंबर डालो, एक सिंबल नंबर। अगर डेट आपको मेंशन नहीं किया इन द क्वेश्चन में तो आपको नंबर डालना है one two three four five, sequence number. Understand? चलिए, तो यहाँ पे क्या हुआ है? अब निशा ने क्या किया? गुड्स को बेचा। किसको गुड्स बेचा? तो निशा के पास से क्या गया? गुड्स गया, तो क्रेडिट में क्या आएगा? तो goods to goods to sales आएगा। निशा ने क्या किया? सेल्स गया है ना, निशा ने क्या किया? सेल्स किया है, तो क्या आएगा? सेल्स अकाउंट आएगा, टू सेल्स अकाउंट। और सेल्स अकाउंट ऑलवेज क्या होता है? क्रेडिट में आता है। मैंने आपको बताया कि परचेज ऑलवेज डेबिट आता है, जो सेल्स करेगा वो क्या आएगा? ऑलवेज क्रेडिट में आता है। तो सेल्स किसको किया है? आशा को किया है, तो क्या आएगा? Asha account debit to sales account. Understand बच्चों? नरेशन में क्या लिखेंगे? Being goods sold to Asha. ज्यादा ब्रीफ नहीं करना है आपको नरेशन, आपको नरेशन एकदम स्मॉल लिखना है कि जिससे आपको समझ में आए और आपका टाइम बचे, क्योंकि आपको जन नरेशन का खाली बीइंग्स और कुछ भी लिख देंगे तो आपको मार्क्स मिलना है, उसके लिए आपको कोई डरने की बात नहीं है। तो सिंपल है, समझ गए यहाँ पे। चलिए फिर क्वेश्चन में क्या बोला गया बच्चों, मेरे साथ देखिए कि Asha paid ten thousand immediately and accept the bill for the balance of twenty four thousand at the rate two months. ठीक है, जैसे कि मैंने बोला कि ये जो बिल था मेरा कितने का बिल था, थर्टी फोर थाउजेंड का था। कितने का था, थर्टी फोर थाउजेंड का था बच्चों। मैंने यहाँ पे अमाउंट डाला है क्या, देखिए नहीं डाला है, तो पहले अमाउंट डाल दूं मैं, थर्टी फोर थाउजेंड, थर्टी फोर थाउजेंड। चलिए अब थर्टी फोर थाउजेंड का जो मेरे पास बिल था, अब ये बिल मैंने किसको दे दिया, आशा को दे दिया। तो आशा ने मुझे क्या बोला कि भाई मेरे से काम करो, आप दस हजार रुपये कैश ले लो, दस हजार रुपये क्या करो कैश ले लो और बाकी का चौबीस हजार का बिल बना दो, बाकी का क्या करो चौबीस हजार का बिल बना दो। ठीक है, सपोज जैसे कि मैंने आपको गुड्स सोल्ड किया तो आपने मुझे क्या बोला कि सूरज सर आपने जो मुझे गुड्स बेचा है तो इस पे आपको कितने का हो रहा है, पचास हजार का हो रहा है, तो एक काम करो दस हजार मेरे से कैश ले लो और चालीस हजार बाकी रखो, तीन महीने के बाद ले लेना। अंडरस्टैंड? जैसे कि हम कभी कपड़े के दुकान पे जाते हैं तो हमने क्या किया, दो जीन्स दो शर्ट परचेस किया, हमारे पास क्या रहता है हजार रुपये रहता है, बट सामने वाले का बिल कितना दो हजार का हो जाता है। तो हम क्या बोलते हैं कि भैया एक काम करो, ये हजार रुपये मेरे से अभी ले लो और हजार रुपये नेक्स्ट मंथ के मेरे पेमेंट होगा तब ले लेना। तो ऐसे टाइम पे क्या होता है, तो अभी दो हजार का चीज था, आपको हजार रुपये मिल गया है, तो अब आपको अगले महीने कितना मिलना है, सिर्फ हजार रुपये मिलना है। तो आप कितने का बिल बनाओगे, दो हजार का कि हजार का, अरे हजार का बनाओगे, जितना पैसा बाकी है उतने का बिल बनाओगे। तो सिंपल है। तो यहाँ पे क्या बोला है कि आपको कितना दस हजार रुपये क्या मिल रहा है, कैश में मिल रहा है। ठीक है, दस हजार तुरंत मिल रहा है। तो निशा को क्या हो रहा है, कैश मिल रहा है। निशा के पास क्या आ रहा है, निशा के पास से कैश आ रहा है, कैश अकाउंट डेबिट। निशा के पास क्या आ रहा है, कैश आ रहा है। कहां से आ रहा है, आशा के पास से आ रहा है, आशा दे रही है, तो आशा अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो कैश में कितना पैसा आ रहा है बच्चों, टेन थाउजेंड। कौन दे रहा है, आशा दे रही है, तो कितना आएगा, टेन थाउजेंड। आप फेसबुक का मत देखो, फेसबुक में आपको अलग दिया बट मैं अलग करा रहा हूं। मैं क्या कर रहा हूँ, आपको नंबर वाइज करा रहा हूँ, ठीक है, कि आपको इसमें क्या हो दिक्कत ना हो, ठीक है। चलो अब क्या होगा, अब थर्टी फोर थाउजेंड में से आपको क्या हुआ, टेन थाउजेंड कैश में मिल गया, बचा कितना, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब ट्वेंटी फोर थाउजेंड का क्या होगा, बिल बनाओगे, कितने मंथ का बनाओगे, टू मंथ का बिल बनाओगे। तो टू मंथ का बिल आप बनाओगे, चौबीस हजार का बिल जब बनेगा, ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड का बिल बनेगा, ये जाएगा आशा के पास, आशा साइन करेगी, इसको दे देगी आपके निशा को दे देगी। तो निशा के पास क्या आएगा, बिल्स आएगा, बिल पे साइन हो गया। अब बिल्स क्या होगा, रिसीवेबल हो जाएगा। तो निशा के पास क्या आ जाएगा, तीन नंबर पे देखिए, बिल्स रिसीवेबल।
Bills receivable account debit. अब किसके पास से बिल्स आ रहा है साइन होके? आशा के पास से आ रहा है, तो आशा अकाउंट क्या हो जाएगा? क्रेडिट। बिल्स रिसीवेबल अब कितने का होगा? 24,000 का, बिकॉज 34,000 का हमने गुड्स को सोल्ड किया, 10,000 क्या होगा कैश में मिल गया, बचा कितना 24,000। अब 24,000 क्या हो जाएगा, हम बिल बना के दे देंगे, तो हम बिल कितने का मिलेगा 24,000, तो दोनों तरफ कितना आ जाएगा 24,000 आ जाएगा। सिंपल लॉजिक समझ रहे हो। चलिए उसके बाद देखिए क्या बोला गया है, सिंपल सी बात, थर्ड एंट्री क्या बोला गया है देखिए, Nisha discounted the bill with Bank of Maharashtra after 1 month at 15% per annum. मतलब क्या, अब निशा को कुछ, कुछ भी हो गया तो निशा को पैसे के काम पड़ रहा है, निशा को पैसे का नीड है। अब निशा क्या बोल रही है, भाई मुझे पैसा तो 2 महीने बाद मिलने वाला था, अब 1 महीना हो गया है, अब पैसा मुझे अगले महीने मिलने वाला है, बट मुझे पैसा आज ही काम है। तो वो क्या करेगी, वो बिल को बैंक के पास लेके जाएगी और बोलेगी भाई देखो ये मेरे पास बिल से मुझे सामने वाले से पैसा लेना है, 1 मंथ के बाद इसका ड्यू डेट आ जाएगा, तो मुझे काम करो पैसा आप मुझे अभी दे दो और ये बिल आप रख लो और आप ड्यू डेट को जाके उससे क्या करना कलेक्शन कर लेना। तो बैंक क्या बोलेगा कि ठीक है मैं ये बिल्स रख के आपको पैसा दे दूंगा, बट उसमें मैं क्या करूंगा कुछ इंटरेस्ट काटूंगा, कुछ चार्जेस लूंगा, तो मुझे कितना लेंगे, तो बैंक बोले कि मैं 15% क्या करूंगा चार्जेस लूंगा। तो बैंक तो अपना ये निशा क्या बोलेगी, ठीक है आप 50% चार्जेस काट के जो पैसा बचता है वो मुझे दे दो और आप 1 मंथ के बाद जाके आप उससे कलेक्शन कर लेना। तो यहाँ तक क्या होगा, बैंक का और निशा का बात हुआ। अब यहाँ पे आशा तो कोई लेना देना आपको नहीं है, अभी निशा का और बैंक का रिलेशन चालू हो गया। अब सिंपल सी बात है, निशा गई बैंक के पास, अब निशा के पास से क्या जाएगा, जब तक निशा अपना बिल्स बैंक को देगी नहीं तो बैंक पैसा देने वाला है क्या नहीं। तो निशा के पास से यहाँ पे क्या जा रहा है बच्चों, 4 नंबर, निशा के पास से क्या जा रहा है, बिल्स रिसीवेबल जा रहा है। एक मिनट, नरेशन इसका बाकी है, नरेशन अपन लिख देंगे। देखिए दोनों का नरेशन बाकी है, तो यहाँ पे नरेशन लिखने के लिए थोड़ा वैकेंसी बना दूं, रुक गया एक सेकंड, खाली एक सेकंड रुक जाइए बस। चलिए तो यहाँ पे मैं लिखूंगा being receive cash from Asha, फिर बिल्स रिसीव, क्या लिखना है, bills receive acceptance, acceptance, bills receive हुआ, एक्सेप्ट हुआ कितने का, फॉर 2 मंथ्स के लिए, 2 मंथ्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये हो गया, यहाँ पे क्या होगा, भर गया। अब मैं क्या करूंगा, सेकेंड स्लाइड ले लूंगा। तो चलिए सेकेंड स्लाइड ले लेंगे हम लोग।
पहला क्या होता है आपको पता है बच्चों की डेट होता है, फिर दूसरा क्या होता है पर्टिकुलर्स होता है, आपको सभी को पता है बच्चों। फिर क्या होता है लेजर फोल्डर होता है, फिर क्या होता है डेबिट अमाउंट आता है क्रेडिट अमाउंट, ठीक है। तो चलिए, तो अब क्या हुआ, अब निशा गई बैंक के पास, डेट डाल देंगे हम लोग, चार नंबर का चीज चल रहा है, तीन नंबर यहाँ पे खत्म हो गया, तो ये चार को रफ कर दीजिए। चलिए चार नंबर, अब निशा गई बैंक के पास, तो निशा के पास क्या जा रहा है, निशा के पास से कुछ जाएगा बैंक के पास, क्या जाएगा, बिल्स रिसीवेबल क्या बैंक को देगी, तो निशा के पास से क्या हो रहा है, टू बिल्स रिसीवेबल जा रहा है, टू बिल्स रिसीवेबल जा रहा है बैंक के पास। कितने का जा रहा है बिल्स रिसीवेबल, थर्टी फोर थाउजेंड का जा रहा है। बैंक कितना देगी, देखिए यहाँ पे करता हूं मैं, थर्टी फोर थाउजेंड का बिल है, अब थर्टी फोर थाउजेंड आपको बिल आपने दे दिया बैंक को, अब बैंक क्या करेगी, पंद्रह टका अपना क्या करेगी, चार्ज काट लेगी। एक सेकेंड, पंद्रह टका क्या करेगी, अपना चार्ज काट लेगी। सिंपल सी बात है, जो पंद्रह टका लगता है बैंक में वो पर ईयर का लगता है, पर साल का लगता है, बट बिल ड्यू डेट कब आने वाला है, उसको पैसा बैंक को एक महीने बाद मिलना है, क्योंकि टू मंथ का बिल बनाया था हमने, एक मंथ हो चुका था, एक मंथ के बाद निशा गई बैंक के पास, तो बचा कितना, एक ही मंथ, तो एक मंथ बचा, तो ये चार्ज कितना होगा, एक मंथ पे चार्ज होएगा, साल में कितना महीना होता है बारह, एक महीने पे चार्ज होएगा। समझ में आ रहा है? तो करेंगे कैलसी ले लेंगे, thirty four thousand into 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 fifteen divide by hundred, कितना आया पाँच हजार सौ, पाँच हजार सौ into one divide by twelve, कितना आ गया फोर ट्वेंटी फाइव। कितना आ गया बच्चों, फोर ट्वेंटी फाइव। सॉरी गलत हो गया अपना एक चीज यहाँ पे, जिसको हम लोग सही कर लेंगे। पहले जो बिल था वो कितने का है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का है, बिकॉज क्या है कि थर्टी फोर थाउजेंड का जो बिल था उसमें से क्या हुआ, दस हजार मुझे कैश में मिल गया, तो वो बिल कितने का बचा, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का। तो बिल्स कितना जा रहा है उसके पास से, देखिए मैंने यहाँ पे रॉन्ग लिखा है, जरा रफ एंड कर लूं। बिल्स रिसीवेबल जाएगा तो कितने का जा रहा है बिल्स रिसीवेबल, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का बिल रिसीवेबल जा रहा है। तो चलो मैं इधर ही करके दिखाता हूँ। अब ट्वेंटी फोर थाउजेंड का बिल रिसीवेबल बैंक के पास गया, अब बैंक बोलेगी कि मैं पंद्रह परसेंट पे चार्ज ले लूंगा। अब पंद्रह परसेंट चार्ज जो होता है पूरे मंथ का होता है, बट बैंक को अगले महीने पैसा मिलने वाला है। ड्यू डेट क्या अगले महीने में ही था, क्योंकि एक महीने के बाद निशा ने बिल क्या बैंक को दिया है, तो टू मंथ का बिल बना था, एक मंथ निशा ने अपने पास बिल को रखा, अब एक मंथ बैंक रखेगी, तो बैंक क्या करेगी, एक मंथ पे चार्ज करेगी, वन मंथ इंटू ट्वेल्व। चलो ठीक है, अब करेंगे, अब आएगा बराबर आंसर आपका आएगा twenty four thousand into fifteen divide by hundred, ठीक है। जीरो गया, जीरो गया, जीरो गया, जीरो गया, ठीक है। समझ में आ रहा है? चलिए समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है ना। चलिए फिर कितना आया, three six double zero into divide by one by twelve. तो चलो three six double zero into one divide by twelve कितना आ गया, तीन सौ। कितना आया, तीन सौ आया। देखिए जब आप इसको करेंगे, इतना करेंगे तो कितना आएगा, छत्तीस सौ। फिर छत्तीस सौ करेंगे या महीने को करेंगे वन बाय ट्वेल्व तो कितना आ जाएगा, तीन सौ आ जाएगा। आप लोग कर लीजिए, आप लोग को आंसर आ जाएगा, उसके लिए आप बेफिक्र रहिए, ठीक है। तो आंसर आ गया तीन सौ रुपया। तो अब क्या करेगा बैंक, एक बार रफ कर दो इसको, फिर समझ में आपको समझा दूंगा। चलो अब बैंक क्या करेगा, बैंक को देना कितना है, चौबीस हजार। तो बैंक क्या करेगा, तीन सौ रुपया क्या करेगा, काट लेगा, चार्जेस काट लेगा। तो बैंक कितना देगा, बैंक चौबीस हजार में से तीन सौ अगर काट लेगा तो तेईस हजार सात सौ रुपया देगा। तो बैंक क्या होगा, डेबिट। तो अब कितना पैसा मिलेगा, बैंक अकाउंट डेबिट, कितना पैसा मिलेगा भाई, तेईस हजार सात सौ मिलेगा। तेईस हजार सात सौ रुपया मिलेगा, किसको मिलेगा, निशा को। अब आगे तीन सौ रुपया कहाँ जाएगा, तीन सौ रुपया कट जाएगा, तो उसको क्या बोलते हैं, डिस्काउंट। उसको क्या बोलते हैं, डिस्काउंट। वो भी क्या हो जाएगा, डेबिट, क्योंकि पैसा जा रहा है ना इसके पास से, डिस्काउंट अकाउंट हो जाएगा। लॉस है इसके लिए तो डेबिट हो जाएगा। कितने का लॉस है, तीन सौ का लॉस है। समझ में आ रहा है? फिर नरेशन लिखेंगे, बैंक बिल वाज डिस्काउंटेड। समझ में आ रहा है? बिल रिसीवेबल था, निशा गई बैंक के पास, बैंक के पास बिल रिसीवेबल दी और बैंक से क्या की, पैसा ले ली। अब बैंक ने क्या बोला कि मैं पंद्रह परसेंट चार्ज काटूंगा। अब बैंक को चौबीस हजार का बिल मिला तो बैंक ने क्या किया, वन मंथ पे चार्ज अपना ड्यूरेशन किया पंद्रह परसेंट, कितना आया, तीन सौ रुपया। तो तीन सौ रुपया काट के उसको सत्ता चौबीस हजार तेईस हजार तीन सौ रुपया दे दिया और तीन सौ रुपया क्या होगा, डिस्काउंट। तो इसके लिए तो लॉस है ना, इसके बाद से बिल गया, मगर इसको बैंक ने कितना पैसा दिया, तेईस हजार सात सौ दिया और तीन सौ रुपया काट लिया, तो तीन सौ रुपया क्या उसके लिए डिस्काउंट होगा, तो उसके लिए लॉस है। समझ में आ रहा है, उसकी एंट्री ऐसे होगी, ठीक है। चलो उसके बाद देखते क्या बोला गया क्वेश्चन में, क्या बोला गया है कि एक मिनट, बैंक अकाउंट डेबिट था तो एक काम करो, बैंक अकाउंट डेबिट है ना, बैंक ऑफ महाराष्ट्र लिखोगे, बैंक का यहाँ पे नाम दिया हुआ है। चलिए तो लिखना है बैंक ऑफ महाराष्ट्र, क्योंकि बैंक का वहां पे नाम दिया है तो लिखना है bank of Maharashtra account debit, हो गया। चलिए।
उसके बाद देखिए क्या बोला गया है, the bill was dishonour on the date and Asha request Nisha to accept 4000। देखिए पहले क्या हुआ, the Nisha the bill was discounted on the due date, यहां तक। अब बिल क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। अब जब भी बिल डिसऑनर होता है तो उसकी चार एंट्री पास होते, एक तो डिसऑनर का पास होगा, एक नोटिंग चार्जेस का पास होगा, एक आपके इंटरेस्ट का पास होगा, किसका पास होगा, इंटरेस्ट का पास होगा, और एक किसका पास होगा आपका, किसका पास होगा, डिसऑनर का, ठीक है। तो चार एंट्री क्या होगी आपकी पास होगी, डिसऑनर, इंटरेस्ट, नोटिंग चार्जेस और प्लस न्यू बिल, प्लस क्या होगा, न्यू बिल। ये चार चीजें क्या होगा, पास होगा, ठीक है। क्या, noting charges, interest, dishonour bill का और न्यू बिल, ये चार्जेस क्या होगा, पास होगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ, बिल डिसऑनर हो गया। अब जब बिल डिसऑनर होगा बच्चों तो यहाँ पे क्या होगा, क्या होगा, बैंक क्या करेगी, दे देगी, सिंपल सी बात है। देखो अब बैंक का और यहाँ पे किसका था, निशा का व्यवहार था। अब सिंपल सी बात है, निशा को क्या मिलेगा, निशा को क्या मिलेगा, बैंक ऑफ महाराष्ट्र क्या करेगी, बोलेगी भाई ये बिल क्या हो गया, ड्यू ऑनर हो गया, तो आप क्या करो, बिल ले लो। सपोज क्या होगा, बिल ले लो। अब सिंपल सी बात है, मैं ले लूंगा फाइव। अब जब भी बिल डिसऑनर होता है तो पैसा मिलता है क्या बच्चों, देखो जब बिल ऑनर होगा तो कैश अपने पास आएगा, बस अगर बिल डिसऑनर हो रहा है तो क्या होगा, कैश आएगा नहीं आएगा। तो जब बिल डिसऑनर होता है, जब हमारे पास कैश नहीं आता है तो सामने वाले का नाम यूज करना होता है। अब यहाँ पे क्या हुआ, बिल डिसऑनर हो गया। अभी यहाँ पे अगर ऑनर होता तो कैश आता, बट क्या हुआ, बिल ऑनर नहीं हुआ, बिल क्या हुआ, डिसऑनर हुआ, तो सामने वाले का नाम आएगा। किसके नाम का बिल था, आशा का नाम बिल था, बिल था, तो आशा अकाउंट क्या हो जाएगी, डेबिट। अब बिल रिसीवेबल किसके पास है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र के पास है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। देखिए आप कैसे, देखिए जब भी बिल ऑनर होता है तो पैसा आपको मिलता है, तो बैंक के पास क्या आता, कैश आता, अंडरस्टैंड। बस यहाँ पे बिल क्या हुआ, डिसऑनर हुआ है, तो कैश आया है क्या, नहीं आया है, तो सामने वाले का नाम कि भाई बिल डिसऑनर हो गया मतलब पैसा मेरे पास नहीं आया। अब बैंक के पास क्या पैसा आने वाला था, अब यहाँ पे शायद बैंक के पास हो या शायद किसी को बिल इंडोर्स किए हो, या शायद आप किसी को बिल सेंड फॉर कलेक्शन के लिए दिए हो, या बिल आप संभाल के रखे रहो, ठीक है, तो वहां पे नाम आएगा, ठीक है, यहाँ पे ये नाम आएगा जिसके पास बिल रहेगा। तो अभी बिल किसके पास है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र के पास है, तो क्रेडिट में नाम किसका आएगा, बैंक ऑफ महाराष्ट्र, क्योंकि पैसा किसको मिलना था, बैंक ऑफ महाराष्ट्र को मिलना था। बट यहाँ बिल क्या होगा, डिसऑनर हो गया, तो क्या वो पैसा मिला, कैश आया, नहीं आया। कैश नहीं आएगा तो आपको सामने वाले का नाम यूज कर रहा है, जिसके नाम पे बिल आपने बनाया है उसका नाम यूज करना है, उससे मालूम पड़ेगा कि बिल आपका क्या हुआ, डिसऑनर हुआ है।
जब भी बिल डिसऑनर होगा, जब भी बिल डिसऑनर होगा तो सिंपल आपको इतना रखें, जिसके पास बिल है उसका नाम आएगा क्रेडिट में, और बिल डिसऑनर होगा जिसके नाम का बिल है उसका नाम आएगा डेबिट में, ठीक है। जिसके पास बिल रिसीवेबल है, जिसके पास बिल्स पड़ा हुआ है उसका नाम आएगा क्रेडिट में, और जिसके पास से बिल का पैसा मिलने वाला है उसका नाम आएगा डेबिट में। बस जब भी बिल डिसऑनर होगा तो आपको ये चीजें याद रखना है, अंडरस्टैंड। चलिए डेट डाल दो सिक्स, नरेशन लिखना बाकी है, लिखेंगे बीइंग बिल वाज डिसऑनर्ड, क्या लिखेंगे, बीइंग बिल वाज डिसऑनर। चलो सिक्स डेट डालेंगे फटाक से। उसके बाद क्या बोला है देखिए, and Asha requested Nisha to accept rupees four thousand and interest in cash on remaining amount at eleven percent for three months. अब वो बिल डिसऑनर हो गया है। अब क्या हुआ, निशा क्या करेगी, निशा को आशा क्या बोल रही है कि भाई अब मुझे क्या करो, आप नया बिल बना के दो, मेरे पास चौबीस हजार तो नहीं है बट मेरे पास क्या है चार हजार रुपया है, ये चार हजार आप ले लो और मुझे क्या करो नया बिल बनाओ और मैं वो नए बिल पे आपको क्या करूंगी इंटरेस्ट दूंगी। नए बिल पे क्या करूंगी मैं आपको इंटरेस्ट दूंगी, कितना दूंगी इलेवन परसेंट, कितना परसेंट आपको इंटरेस्ट दूंगी इलेवन परसेंट। तो अभी यहाँ पे आशा निशा को क्या बोल रही है कि चलो भाई मेरे पास पैसा नहीं आया, मैं आपको पैसा नहीं दे पाई, तो भी आप मुझे क्या करो एक नया बिल बना दो और मुझे क्या करो ग्यारह, जो नया बिल बनेगा उसमें आपको ग्यारह परसेंट इंटरेस्ट दूंगी और प्लस ये चार हजार मेरे से ले लो। तो चलो सबसे पहले क्या होगा देखिए, अब यहाँ पे इंटरेस्ट मिलेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या हो रहा है, इंटरेस्ट क्या होगा मिल रहा है, सपोज इंटरेस्ट आपको मिल रहा है, अंडरस्टैंड। चलो तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है, अंडरस्टैंड। चलो तो इसके पास क्या आएगा, निशा के पास क्या आएगा, इंटरेस्ट आएगा, तो लिखना है टू इंटरेस्ट अकाउंट, ठीक है। किसके पास से आएगा, आशा के पास से आएगा, आशा अकाउंट क्या हो जाएगा डेबिट। चलिए इंटरेस्ट आएगा, इंटरेस्ट अभी सिंपल सी बात है, आपका बिल्स कितना बाकी था, चौबीस हजार बाकी था बिल्स, आपको चार हजार रुपये दे दिया है, चार हजार माइनस कर दो, कितना बचा बीस हजार। अब बीस हजार क्या होगा, न्यू बिल बनेगा, न्यू बिल बनेगा बीस हजार का। अब बीस हजार पे क्या होगा, चार्जिंग कितना बोला, इलेवन परसेंट बोला है, इलेवन परसेंट कितने महीने के लिए बोला है देखिए, इलेवन परसेंट बोला है, कितने मंथ के लिए बोला है, थ्री मंथ के लिए बोला है। यहाँ पे देखो चार हजार रुपये दिया भी है, निशा ने क्या किया है, एक्सेप्ट भी किया है, अंडरस्टैंड। चलिए आशा ने क्या किया है, रिक्वेस्ट किया है, अंडरस्टैंड। चलिए हो गया। अब न्यू बिल क्या होगा, बीस हजार रुपये बनेगा। अब सिंपल सी बात है, मैं यहाँ पे कैलकुलेटर ले लूँ। यहाँ पे देखिए न्यू बिल कितने का है, बीस हजार, बीस हजार लिख दूँ। चार्ज कितना करेगा, ग्यारह परसेंट अपॉन कितना होगा, हंड्रेड। कितना महीना बोला है, थ्री महीने के लिए बोला है, थ्री अपॉन ट्वेल्व। कितना इंटरेस्ट आपको दे रही है देखो, चलिए तो कितना है, बीस हजार इंटू इलेवन डिवाइड बाय हंड्रेड, कितना आया बाईस सौ, बाईस सौ इंटू बाईस सौ इंटू थ्री डिवाइड बाय ट्वेल्व, कितना आ गया पाँच हजार पाँच सौ पचास। कितना आया पाँच सौ पचास, कितना आया पाँच सौ पचास। मतलब वो कितना इंटरेस्ट पे कर रही है आपको, पाँच सौ पचास रुपए इंटरेस्ट क्या होगा पे कर रही है आशा अकाउंट कितना पाँच सौ पचास। तो यहाँ पे आएगा पाँच सौ पचास, यहाँ पे कितना आएगा पाँच सौ पचास। यहाँ पे बिल डिसऑनर कितने का मैं भूल गया था, तो लिखना है आपको उसका अमाउंट बिल डिसऑनर कितने का हो रहा है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का सपोज लिख दिया। चलो अब कितना इंटरेस्ट मिल रहा है, पाँच सौ पचास रुपए क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। तो चलो अभी क्या होगा, bank interest due to Asha. अब साहब बोलेंगे सर आपने ऐसा नरेशन क्यों लिखा है। देखिए बच्चों यहाँ पे क्या हुआ है, आशा ने रिक्वेस्ट किया है किसको, निशा को, कि भाई आप चार हजार रुपए ले लो और and interest in cash on remaining amount, मतलब कि आपको जो ये कैश था वो रिमेनिंग अमाउंट ग्यारह परसेंट थ्री मंथ के लिए मैं दे दूंगी, ठीक है। तो निशा क्या करेगी, agree and for the balance Asha accept new bill. समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे क्या हुआ, जितना भी था वो सब यहाँ पे ट्रांजेक्शन हो रहा है। उसके बाद क्या बोल रहे, निशा एग्रीड हो रही है। तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि निशा ने क्या किया, एक्सेप्ट कितना किया है, चार हजार, ठीक है, और इंटरेस्ट भी किया है, ठीक है। अब जो ये इंटरेस्ट था वो बाकी था, ये जो इंटरेस्ट हमने लगाया वो ग्यारह परसेंट वो क्या मिला नहीं है, वो खाली रिमेनिंग मतलब अभी कैश में मिलना बाकी है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए Nisha to accept rupees four thousand and interest in cash on remaining amount at eleven percent, मतलब कि एक्सेप्ट किया four thousand and interest in cash on remaining, मतलब जो बाकी था amount of eleven percent for three month, वो पैसा क्या हो गया, मिल गया है। तो टोटल कितना पैसा मिलेगा देखिए, अब यहाँ पे सेवन नंबर, अब आपको चार हजार पैसा मिल रहा है, तो निशा के पास पैसा आएगा कि जाएगा, निशा के पास से पैसा आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है, पैसा आएगा तो कितना आएगा, कैश अकाउंट डेबिट। कहाँ से आएगा, आशा के पास से आएगा, तो आशा अकाउंट क्या हो जाएगी, क्रेडिट। अभी सिंपल सी बात है, कितना पैसा आएगा, चार हजार तो वो दे रही है, प्लस इंटरेस्ट कितना ग्यारह परसेंट दे रही है, कितना हो गया पाँच सौ पचास निकाला था हम लोग ने, तो कितना हो गया चार हजार पाँच सौ पचास, कितना हो गया चार हजार पाँच सौ पचास। तो कितना पैसा आएगा चार हजार पाँच सौ पचास, चार हजार पाँच सौ पचास। चलो तो इसको क्या करेंगे हम लोग, रफ करेंगे, इसको मैं रफ कर दूं। चलो अब ये भी पेज भर गया, नरेशन के लिए नेक्स्ट पेज ले लूंगा, मैं नेक्स्ट स्लाइड बना लूंगा। चलिए date, particulars, L F, debit and the credit, ठीक है। नरेशन में क्या लिखेंगे, being receive cash from Asha. क्या लिखा मैंने, being receive cash from Asha. चलो तो आपको यहां तक समझ गया रहेगा। उसके बाद देखते हैं बच्चों, तो यहां तक आपका हो गया थ्री मंथ। अब क्या बोला है बच्चों, देखिए Nisha agreed and for the balance of Asha accept new bill. अब आप, अब सिंपल सी बात है, वापस क्या होगा, सेम वापस वही होगा जो पहले हुआ था। देखिए अब वापस ये तो भर गया तो मैं एक और पेज ले लूं। अब वापस आशा क्या करेगी, निशा क्या करेगी, अब निशा क्या करेगी, वापस न्यू बिल बनाएगी। किसके लिए बनाएगी, आशा के लिए बनाएगी। अब कितने का बिल बचा है, बीस हजार का बिल बचा है, तो सिंपल वापस बिल ये बनेगा, कितने का बनेगा, बीस हजार का। अब ये गया किसके पास, आशा के पास गया। अब आशा क्या करेगी, बिल को एक्सेप्ट करेगी और साइन मारेगी, इसको देगी निशा को देगी बीस हजार का। मतलब वापस ये क्या होगा, सर्कुलेट होगा। क्या होगा, वापस ये क्या होगा, सर्कुलेट हो जाएगा। तो इसका जनरल एंट्री क्या पास होएगा, देखिए इसका जनरल एंट्री क्या पास होएगा, देखिए डेट डालना है, यहाँ पे कितना हुआ सेवन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा एट, हो गया एट सपोज। अब यहाँ पे क्या डालेंगे आप, आप निशा के पास से क्या जा रहा है, निशा के पास से क्या होगा, बिल रिसीवेबल जाएगा, सॉरी हाँ, निशा को क्या मिलेगा यहाँ पे, निशा को मिलेगा ना बच्चों, क्योंकि आपको पता है कि देखिए जो ये निशा ने बिल दिया उसको आशा ने क्या किया, एक्सेप्ट किया और साइन मारा किसको, निशा को दिया। तो निशा के पास क्या आया, निशा के पास बिल्स रिसीवेबल आया, आया तो क्या आएगा, बिल रिसीवेबल क्या हो जाएगा, debit, bill receivable account debit. किसके पास साइन मार के आया, आशा के पास से आया। सेम एंट्री जो ऊपर था वही नीचे आ गया, आशा अकाउंट। देखिए जो एंट्री पहले वाला था वही एंट्री वापस आया। देखिए बिल रिसीवेबल टू आशा, जो सेकेंड एंट्री था हमारा वही वापस हो गया।
Bill receivable to Asha account, ठीक है। अब यहाँ पर नरेशन में आपको क्या लिखना है बच्चों, यहाँ पे लिखना है bill being draw a new bill for acceptance for three month. कितने के लिए किया है, थ्री मंथ के लिए। कितना पैसा बचा अब, चौबीस हजार था, चार हजार दे दिया तो बचा कितना है, बीस हजार का बिल अब नया बनेगा, तो नया बिल कितने का बनेगा, बीस हजार का बनेगा। सपोज समझ में आ रहा है, नाइन। चलो उसके बाद क्वेश्चन पढ़ेंगे। न्यू बिल का हमारा एंट्री हो गया। चलो फिर क्या बोला गया है देखिए, बट यहां यहां से but Asha became insolvent, but Asha became insolvent and only forty percent could be recovered here state. मतलब कि सबसे पहले क्या हुआ, बात आशा क्या हो गई, फिर इंसॉल्वेंट हो गई। अब जब भी आशा इंसॉल्वेंट हो जाएगी तो बिल क्या हो जाएगा, फिर डिसऑनर हो जाएगा, क्योंकि कंगाल हो गई आशा, तो पैसा मिलेगा क्या बच्चों, नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे फिर क्या हो रहा है, बिल डिसऑनर हो रहा है। मैंने आपको बोला था कि जब भी आपका बिल डिसऑनर होता है बच्चों, जब भी आपका क्या होता है, बिल डिसऑनर होता है, तो सिंपल सी बात है, कुछ नहीं करना है आपको, जिसके पास बिल रिसीवेबल पड़ा है उसका नाम आएगा। सिंपल सी बात है। मैंने आपको बताया था कि जिसके पास बिल, जब भी बिल आपका डिसऑनर होगा, मैंने आपको बताया कि बिल अभी किसके पास है, बिल अभी किसके पास, निशा के पास ही बिल है, निशा के पास ही बिल है ना, तो निशा का नाम आएगा। मगर निशा अकाउंट में निशा का नाम अपन यूज कर सकते हैं क्या, नहीं, तो अब बिल रिसीवेबल का नाम यूज करेंगे, अब बिल रिसीवेबल का नाम आएगा, ठीक है, सिंपल है। तो चलो बताता हूँ। अब यहाँ पे क्या हुआ है, बिल डिसऑनर वापस हो गया है। अब बिल किसके पास है, बिल निशा के पास है, और ये अकाउंट किसका, ये अकाउंट हम निशा का बना रहे, तो निशा के अकाउंट में निशा का नाम यूज होगा क्या, नहीं, तो बिल रिसीवेबल अकाउंट यूज करेंगे। बिल्स रिसीवेबल क्या हो जाएगा, क्रेडिट टू बिल्स रिसीवेबल, क्योंकि निशा यहाँ पे नाम निशा का आएगा, क्योंकि बिल रिसीवेबल किसके पास है, निशा के पास ही है। R E C E I B L, R E C E I B L, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, बिल डिसऑनर हुआ है, तो मैंने बोला कि बिल जब भी डिसऑनर होता है तो क्रेडिट में उसका नाम आएगा, किसका, जिसके पास बिल है। तो बिल किसके पास है, बिल अभी किसके पास है, निशा के पास है, क्योंकि निशा ने बैंक में दिया है क्या नहीं, बिल अभी अपने पास बचा के रखी है। तो यहाँ पे क्या आएगा, निशा का नाम आएगा। बट हम इसका अकाउंट बना रहे हैं, वो निशा का अकाउंट है, तो निशा के अकाउंट में निशा का नाम लिख सकते हैं क्या बच्चों, नहीं, तो क्या लिखेंगे, बिल्स रिसीवेबल। तो इसमें क्या लिखेंगे, टू बिल्स रिसीवेबल।
ठीक है। अब सिंपल सी बात है, अब बिल रिसीवेबल किसके पास जाएगा? आशा के पास जाएगा, क्योंकि बिल यहाँ पे क्या हो गया, डिसऑनर हो गया है। तो निशा क्या बोलेगी, भाई ये लो तुम्हारा बिल रिसीवेबल ले लो और मुझे पैसा दे दो। अब जब भी बिल डिसऑनर होगा तो बिल वो क्या संभाल के रखेगी, नहीं रखेगी, बिल क्या करेगी, दे देगी। तो किसको देगी? आशा को देगी। तो आशा को बिल मिलना है तो आशा अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। मैंने आपको बता दिया था ट्रिक। और जब भी आपको मैं बताया कि जब भी बिल डिसऑनर होता है तो जिसके पास बिल पड़ा हुआ है उसका नाम क्रेडिट में आएगा और जिसके नाम का बिल है उसका नाम कहाँ पे आएगा, डेबिट में आएगा। यहाँ पे बिल क्या हुआ, डिसऑनर हुआ, तो बिल किसके पास था, निशा के पास था बिल, बचा के रखी निशा। मगर हम निशा का अकाउंट में निशा का नाम यूज नहीं कर सकते, इसके लिए हमने क्या यूज किया, टू बिल रिसीवेबल का नाम यूज किया है कि निशा के पास से क्या जा रहा है, इसके पास से बिल रिसीवेबल जा रहा है, किसके लिए जा रहा है, आशा के लिए, क्योंकि आशा का बिल था वो, वो क्या बिल यहाँ पे डिसऑनर हो रहा था। अब निशा क्या बोल रही है कि भाई बिल डिसऑनर हो चुका है तो एक काम करो अपना बिल आप अपने पास रखो, तो बिल क्या होगा वो दे देगी, किसको दे देगी, आशा को दे देगी, सिंपल है। तो यहाँ पे नरेशन में लिखना है बिल, बिल वाज डिसऑनर्ड, समझ में आया। चलिए उसके बाद लास्ट टेन को क्या बोला गया है देखिए, यहां तक आपको समझ गया। फिर क्या बोला, and only forty percent will be recovered from her estate, मतलब कि जितने का बिल था उतने का आपको फोर्टी परसेंट क्या हुआ उसके स्टेट से, मतलब उसके पर्सनल प्रॉपर्टी बेचने के बाद आपको मिला है। कितना मिला है, फोर्टी परसेंट मिला है। तो कैसे निकालेंगे देखिए, मैं यहीं पे निकालता हूँ, बाद में आपको दिखाता हूँ, ठीक है। बिल कितने का था, बिल था ट्वेंटी, ट्वेंटी थाउजेंड का बिल था, बिल आपका ट्वेंटी थाउजेंड का था, अंडरस्टैंड। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है बिल आपको ट्वेंटी थाउजेंड का बिल था आपका। देखो बिल रिसीव अकाउंट डेबिट, नया बिल कितने का था, बीस हजार का था। बीस हजार में से आपको कितना मिला, फोर्टी परसेंट रिकवर हुआ है, तो फोर्टी अपॉन क्या हो जाएगा, हंड्रेड। ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, कितना बचा, दो हजार इंटू चार कितना करेंगे, आठ हजार। तो मतलब कि आपको चौबीस हजार का बिल मिलना था, बट उसका पर्सनल असेट बेचने के बाद आपको कितना पैसा मिला, खाली आठ हजार मिला। तो आपके पास कैश कितना आया, कैश अकाउंट आएगा निशा के पास। कैश अकाउंट कितना आएगा निशा के पास, कैश अकाउंट डेबिट कितना आएगा, आठ हजार रुपया आएगा, बरोबर। बाकी बिल्स कितने का था बच्चों, बिल्स रिसीवेबल कितने का था, ठीक है, बिल्स रिसीवेबल कितने का था, कितने का था बिल्स रिसीवेबल, आशा के पास से कितना पैसा आना था बच्चों, मैं लिख खाली लिखा हूं आपको समझने के लिए। बिल रिसीवेबल कितने का था? ट्वेंटी थाउजेंड का था। मतलब आशा के पास से कितना पैसा आना था? आशा के पास से कितना पैसा आना था? ट्वेंटी थाउजेंड आना था। ट्वेंटी थाउजेंड में से कितना कैश में मिला? एट थाउजेंड मिला। अब वो क्या हो गई, टोटली क्या हो गई, इंसॉल्वेंट हो गई। अब वो पैसा पे नहीं कर रही तो मेरे लिए क्या है, वो नुकसान हो गया। अब मेरे लिए भूलना है मुझे वो पैसा, कि सामने वाला क्या होगा, कंगाल हो गया। अब मैं कितना ही कर लूंगा, सामने वाला मुझे पैसा देने वाला है क्या नहीं, तो मेरे लिए नुकसान होएगा। नुकसान को हम लोग क्या बोलते हैं, बैड डेब्ट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बैड डेब्ट्स। तो बैड डेब्ट्स क्या होगा मेरे लिए, डेबिट। तो लिखना है बैड डेब्ट्स अकाउंट, मतलब क्या हुआ, मेरे लिए नुकसान हो गया। तो नुकसान कहाँ आता है, डेबिट में आता है। कितने का नुकसान हुआ, बारह हजार का। बारह आठ कितना हो गया, बीस, और बीस हजार रिचार्ज आपने किया। मतलब कि आशा से आपको बीस हजार मिलना था, आशा से आपको बीस हजार मिलना था, बट आप उसका पर्सनल असेट बेचे तो आपको कितना मिला, आठ हजार मिला। और आशा क्या हो गई, टोटली इंसॉल्वेंट हो गई है, कंगाल हो गई है, तो आप पैसा मिलना नहीं है, तो आपको भूल जाना है कि अब पैसा जिंदगी में मिलने वाला है, तो आपके लिए क्या होगा, नुकसान। नुकसान को बोलते हैं बैड डेब्ट्स। अंडरस्टैंड। चलो इसका नरेशन लिखेंगे, being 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 receive amount, being receive amount in full settlement, मतलब रिसीव हो गया अमाउंट और फुल सेटलमेंट उसका हो गया, बिकॉज अब इन द फ्यूचर में उसका कोई लेन देना नहीं रहेगा, पैसा मिलना है क्या, उस कंगाल हो गई, अब कहाँ से पैसा ही देगी भाई वो। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमको जो पैसा मिला मिला और हमने उसका क्या कर दिया, अकाउंट क्या कर दिया, बंद कर दिया है। सब समझा? आई होप कि आपको वीडियो समझ में आया रहेगा। एंड आपको प्लीज आपके जो आपके जो मतलब डाउट्स है वो क्लियर हो गए होंगे, तो प्लीज़ ऐसे ही वीडियो को एंजॉय करना और लाइक्स और कमेंट जरूर करना, और हमें कुछ नहीं चाहिए। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टाइम लेके। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, ख्याल रखना।